स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल diploma classes में। तो आज का वीडियो बिहार के वैसे स्टूडेंट के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है, जो भी लोग bihar iti 2022 का प्रवेश परीक्षा दे चुके हैं, क्योंकि इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि bihar iti का रिजल्ट आखिर कब आएगा, और इसके साथ साथ ये भी बताने वाले हैं कि bihar iti 2022 में एडमिशन कराते वक्त आखिर आपसे कौन-कौन से डॉक्यूमेंट लिया जाएगा। तो जो भी लोग इस वीडियो को अंत तक देख लेंगे तो उनको बाद में कोई भी कठिनाई का सामना करना नहीं पड़ेगा, क्योंकि रिजल्ट आने के बाद सभी लोग चिंतित हो जाते हैं कि कौन-कौन से डॉक्यूमेंट लगेंगे, और डॉक्यूमेंट का नाम मालूम चल भी जाता है तो 3 या 4 दिन में नहीं बन पाता है, क्योंकि रिजल्ट आने के 3 या 4 दिन के बाद से ही जो एडमिशन का प्रोसेस है वो शुरू हो जाता है। तो आप लोग अभी से ही जितने भी डॉक्यूमेंट है सभी को बनवाने के लिए अप्लाई करवा दीजिएगा। तो चलिए आपको बता दें कि कौन-कौन से documents लगेंगे। तो सबसे पहले जो आपके पास होगा उसी को बताते हैं, जैसे कि टेंथ यानी मैट्रिक का मार्कशीट, ठीक है। दूसरा है मैट्रिक का एडमिट कार्ड, तीसरा है मैट्रिक का एसएलसी, एसएलसी का मतलब स्कूल लिविंग सर्टिफिकेट। ये तो हो गया टेंथ वाला यानी मैट्रिक का। इसके बाद है आईटीआई का पार्ट ए और पार्ट बी। तो बहुत कोई बोलेगा कि ये कौन सा डॉक्यूमेंट है, तो जब आप लोग आईटीआई का फॉर्म फिलअप किए थे तब आपको कोई डॉक्यूमेंट मिला होगा, मतलब एक रिसीविंग मिला होगा, वही होता है पार्ट ए और पार्ट बी। और वैसे लोग जिनके पास ये डॉक्यूमेंट नहीं है तो आप लोग कमेंट कीजिएगा, हम आपको बता देंगे कि आप लोग उसको डाउनलोड कैसे कर सकते हैं। अगला डॉक्यूमेंट है आईटीआई का एडमिट कार्ड, और वही एडमिट कार्ड जिस पे नीचे इनविजिलेटर का साइन हो, यानी जहां पर आप लोग एग्जाम देने के लिए गए थे तो जो एडमिट कार्ड होगा वहां पे नीचे एक साइन किया होगा। इसके बाद है आईटीआई का रैंक कार्ड। इतना तो हो गया। अब चलिए आगे बता दें कि कौन-कौन से आपको डॉक्यूमेंट बनवाने हैं, जैसे कि जाति, आवासीय आय, और ये तीनों सर्टिफिकेट है सिक्स मंथ के अंदर वाला होना चाहिए। तो आप लोग आज ही इसको बनवाने के लिए अप्लाई कर दीजिए, क्योंकि बाद में आपको टाइम नहीं मिल पाएगा, ठीक है। अगला डॉक्यूमेंट है चरित्र प्रमाण पत्र यानी कैरेक्टर सर्टिफिकेट। तो बहुत कोई बोलेगा कि ये डॉक्यूमेंट कहाँ पे बनेगा, तो आप लोग जब आखिरी स्टडी जहाँ पर भी किए हो, अगर आप लोग मैट्रिक में हैं तो आप लोग वहीं से आप लोग अपने टेंथ वाला स्कूल से कैरेक्टर सर्टिफिकेट को बनवा लीजिएगा, ठीक है। अगला डॉक्यूमेंट है आधार कार्ड, ठीक है। इसके बाद है वही फोटो जो एडमिट कार्ड पर लगा हो, इसके बाद है मेडिकल सर्टिफिकेट, और मेडिकल सर्टिफिकेट आप लोग अपने सदर अपने डिस्ट्रिक्ट के सदर अस्पताल में बनवा सकते हैं। तो चलिए आपको बता दें कि ये तो डॉक्यूमेंट हो गया, अब रिजल्ट कब आएगा। तो इस वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप लोग हमारे चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब जरूर कर लें ताकि ऐसे ही अपडेट आपके पास सबसे पहले जाते रहे। तो देखिए जो आप लोगों का एग्ज़ाम है वो फाइनली 12 जून 2022 को ख़त्म हो चुका है और एग्ज़ाम से ठीक 20 दिन बाद यानी 3 सप्ताह बाद जो है आप लोग का रिजल्ट आता है हर एक साल। तो इसे क्लियर होता है कि bihar iti 2022 का जो रिजल्ट है जुलाई के फर्स्ट वीक में जारी कर दिया जाएगा। तो आप लोग अभी ही ये जो तीनों डॉक्यूमेंट है इसको बनवाने के लिए अप्लाई कर दीजिए, क्योंकि इसको बनने में कम से कम 20 दिन का टाइम लगता है। तो आप लोग के पास टाइम बहुत ही कम है, इसको बनवाने के लिए आप लोग आज ही अप्लाई कर दीजिए। और इस वीडियो से संबंधित कोई भी क्वेश्चन हो तो आप लोग कमेंट करके हमसे पूछ सकते हैं।